नमस्कार, मैं संजीव सुमन, आप देखना शुरू कर चुके हैं न्यूज़ ट्वेंटी फोर। अभी अभी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है पश्चिम बंगाल से। पश्चिम बंगाल विधानसभा यानी कि पश्चिम बंगाल के उपचुनाव का रिजल्ट आ चुका है, जो इसमें सबसे खास चुनाव था पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का भवानीपुर से उपचुनाव लड़ना। अब वहां से जो खबर आ रही है उसके अनुसार ममता बनर्जी भवानीपुर उपचुनाव जीत गई हैं। उन्होंने भाजपा के प्रियंका टिबरेवाल को अंठावन हज़ार आठ सौ बत्तीस वोटों से हराकर रिकॉर्ड मतों से जीत दर्ज की है। इसकी आशंका व्यक्त पहले से ही की जा रही थी कि ममता बनर्जी ये चुनाव जीत सकती है, लेकिन कुछ अंदरूनी खबरों से ये भी अनपुष्ट खबर थी कि ममता बनर्जी भवानीपुर चुनाव हार सकती है। आपको बता दें कि भवानीपुर चुनाव अगर ममता बनर्जी उपचुनाव हार जाती तो वे पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री नहीं रह पाती, क्योंकि पश्चिम बंगाल में कोई भी विधान परिषद नहीं है, जिसके चलते ममता बनर्जी के लिए यह चुनाव करो या मरो का चुनाव था। कहने का मतलब ये है कि ममता बनर्जी अगर भवानीपुर चुनाव हारती तो उनका पश्चिम बंगाल का मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना अनिवार्य हो जाता, उन्हें मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ता। एक बात बता दें कि भवानीपुर के साथ साथ दो और जगहों पे उपचुनाव हुए हैं और इन तीनों जगहों पे ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने भारी मतों से जीत हासिल की है और बीजेपी को बहुत बड़ी पराजित पराजय का सामना करना पड़ा है। कुल मिलाकर देखा जाए तो ममता बनर्जी के लिए भवानीपुर उपचुनाव जीतना एक सुकून की बात है और उनके लिए सुकून भी है और उनके लिए एक और खबर है कि अब वे खुलकर अपनी सरकार चला सकती हैं। तो हमारी इस खबर पर बहुत देरों से नज़र बनी हुई थी और हम ये देखना चाह रहे थे कि इसका परिणाम क्या आता है। और एक बात और बता दें कि भवानीपुर का भवानीपुर सहित पूरे तीनों तीनों विधानसभा क्षेत्रों का उपचुनाव 30 सितंबर को हुआ था, जिसका रिजल्ट आज यानी कि 3 अक्टूबर को जारी किया गया है। आपको हमारा ये वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल News24bite को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आज से हम कहानियों का सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। तो देखते रहिए News24bite। तब तक के लिए नमस्कार।